विज्ञान से जुड़ी नवीनतम वीडियो को देखने के लिए चैनल की सदस्यता लेना ना भूलें और विज्ञान से संबंधित सभी वीडियो पर जानकारी लेने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएँ।
बुलेटिन कोविड 19 में आप सबका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ आकांक्षा मिश्रा। पूरे विश्व को कोरोना से मुक्ति दिलाने के लिए दुनिया के तमाम लैब्स में तैयार हो रही वैक्सीन पर सबकी निगाहें टिकी हुई हैं। इस क्रम में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने कोरोना टीके के विकास और निर्माण प्रक्रिया की व्यापक समीक्षा करने के लिए तीन शहरों का दौरा किया। अपने दौरे में उन्होंने उन तीन प्रमुख प्रयोगशालाओं का दौरा किया जहाँ कोरोना वायरस का टीका विकसित किया जा रहा है। ये हैं अहमदाबाद स्थित जायडस बायोटेक पार्क, हैदराबाद का भारत बायोटेक और पुणे स्थित सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया। तेजी से टीके का विकास किया जा सके और इसके लिए वैज्ञानिकों को पूर्ण समर्थन मिल सके, यह सुनिश्चित करने के लिए प्रधानमंत्री मोदी ने वैज्ञानिकों से सुझाव मांगे और उनसे पूछा कि देश अपनी नियामक प्रक्रिया में सुधार लाने के लिए क्या कुछ कर सकता है। स्वदेशी वैक्सीन विकसित करने की दिशा में भारत जितनी गति से आगे बढ़ रहा है, उस पर प्रधानमंत्री ने गर्व व्यक्त किया। उन्होंने वैक्सीन विकास की इस यात्रा में भारत द्वारा अपनाए जा रहे उच्चतर वैज्ञानिक सिद्धांतों के बारे में बात की, साथ ही टीके को वितरित किए जाने की प्रक्रिया को और बेहतर करने के संबंध में सुझाव भी मांगे। जायडस बायोटेक पार्क का दौरा करते हुए प्रधानमंत्री ने डीएनए आधारित स्वदेशी टीका विकसित करने की प्रगति के बारे में जानकारी ली। हैदराबाद स्थित भारत बायोटेक में उन्हें स्वदेशी कोविड 19 वैक्सीन और अब तक के परीक्षण परिणामों के बारे में जानकारी दी गई। पुणे स्थित सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया में उन्होंने वैक्सीन निर्माण सुविधाओं पर एक नजर डाली और जानने की कोशिश की कि टीके के उत्पादन प्रक्रिया को तेज करने में उनकी क्या योजनाएँ हैं। वैज्ञानिकों ने इस बात पर प्रसन्नता जाहिर की कि प्रधानमंत्री ने उनके साथ मुलाकात की और उनका उत्साहवर्धन किया। साथ ही वैज्ञानिकों ने यह भी बताया कि कोविड 19 महामारी से बेहतर ढंग से लड़ने के लिए नई और पुनर्निर्मित दवाओं का विकास कैसे किया जा रहा है। भारत में वैक्सीन विकास के प्रयासों को और अधिक मजबूती प्रदान करने के लिए भारत सरकार ने 900 करोड़ रुपए के तीसरे प्रोत्साहन पैकेज के साथ मिशन कोविड सुरक्षा की घोषणा की है। यह अनुदान भारतीय कोविड 19 वैक्सीन के अनुसंधान और विकास के लिए जैव प्रौद्योगिकी विभाग यानी डीबीटी को प्रदान किया जाएगा और कोविड 19 वैक्सीन विकास मिशन का उद्देश्य टीके के विकास के लिए सभी संसाधनों को समेकित करना है। मिशन कोविड सुरक्षा के मुख्य उद्देश्यों में शामिल है ऐसे वैक्सीन प्रतिद्वंदियों को पूर्ण नैदानिक और नैदानिक विकास के साथ साथ लाइसेंस उपलब्ध करवाना, जो नैदानिक चरणों में है या फिर विकास के नैदानिक चरणों में प्रवेश करने के लिए तैयार हैं। नैदानिक परीक्षण स्थल स्थापित करना भी इस मिशन का उद्देश्य होगा। यह केंद्रीय प्रयोगशालाओं, मौजूदा प्रतिरक्षा प्रयोगशालाओं के साथ साथ उत्पादन अध्ययन और पशु अध्ययन के लिए उपयुक्त सुविधाओं को मजबूत करेगा। इसी तरह यह मिशन वैक्सीन विकास के समर्थन के लिए अन्य परीक्षण सुविधाओं को भी मजबूत करेगा। मिशन के अन्य महत्वपूर्ण उद्देश्य हैं सामान्य प्रोटोकॉल, प्रशिक्षण डेटा प्रबंधन प्रणाली, नियामक प्रस्तुतियां, आंतरिक और बाह्य गुणवत्ता प्रबंधन प्रणाली के विकास का समर्थन करना। मिशन के तहत प्रक्रिया विकास, सेल लाइन विकास और पशु विष विज्ञान अध्ययन और नैदानिक परीक्षणों के लिए जीएमपी बैचों के निर्माण की क्षमताओं का भी समर्थन किया जाएगा। अब तक कुल 10 वैक्सीन कैंडिडेट्स को अकादमिक और उद्योग दोनों स्तरों पर जैव प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा समर्थन प्रदान किया गया है और अब तक कुल 5 वैक्सीन कैंडिडेट्स मानव परीक्षण के चरण में हैं। इस अवसर पर जैव प्रौद्योगिकी विभाग की सचिव एवं बायरैक के अध्यक्ष डॉक्टर रेणु स्वरूप ने कहा कि मिशन कोविड सुरक्षा हमारे देश में स्वदेशी, सस्ते और सुलभ टीकों के विकास को सक्षम करने के लिए हमारा लक्षित प्रयास है और आत्मनिर्भर भारत जैसे राष्ट्रीय मिशन का पूरक भी। उन्होंने ये भी कहा कि भारत ने वैक्सीन निर्माण में अपनी ताकत का प्रदर्शन किया है और हमें विश्वास है कि इस राष्ट्रीय कोविड वैक्सीन मिशन के माध्यम से हमारे वैक्सीन निर्माता न केवल भारत बल्कि दुनिया के लिए सस्ते और सुलभ टीके विकसित करेंगे। कोविड 19 महामारी से निपटने के लिए भारतीय शोधकर्ताओं ने आरंभिक दिनों से ही अथक प्रयास किए हैं, जिसके चलते कई प्रकार के स्वदेशी तरीके एवं सरल समाधान सामने आए हैं। इस क्रम में सीएसआईआर के हैदराबाद स्थित institute centre of cellular and molecular biology यानी सीसीएमबी के वैज्ञानिकों ने आरटीपीसीआर परीक्षण करने का एक नया तरीका खोजा है, जो अतिरिक्त लागत और संसाधनों के बगैर परीक्षण विधि की गति को दो से तीन गुना तक बढ़ा देगा। सीएसआईआर सीसीएमबी का यह ड्राई स्वाब डायरेक्ट आरटीपीसीआर विधि मौजूदा मानक आरटीपीसीआर विधि का ही एक सरल रूपांतर है। इस नई विधि में वायरल परिवहन माध्यम वीटीएम का उपयोग करने के विपरीत सूखी अवस्था में नाक से सैंपल को इकट्ठा करना और परिवहन दोनों शामिल है, जो नमूनों के परिवहन और इसकी हैंडलिंग को आसान बना देता है। इसके अलावा इस विधि में नमूने से आरएनए अलगाव का चरण भी छोड़ दिया जाता है, क्योंकि इस प्रक्रिया में काफी समय लगता था और विशेष श्रम की भी आवश्यकता होती थी। सीसीएमबी के वैज्ञानिकों का मानना है कि तकनीक की योग्यता सभी प्रकार की सेटिंग्स के लिए उपयुक्त है और इसमें परीक्षण की लागत और समय में 40 से 50 प्रतिशत तक कटौती लाने की क्षमता है। सीएसआईआर सीसीएमबी की पीयर रिव्यूड पत्रिका में यह संशोधित विधि प्रकाशित की गई है ताकि वैश्विक समुदाय भी इससे लाभान्वित हो सके।
आज के इस अंक में बस इतना ही। बुलेटिन कोविड 19 के अगले अंक में हम फिर हाजिर होंगे। आप सबसे अनुमति लेने से पहले एक विनम्र अनुरोध, विज्ञान, प्रौद्योगिकी, आविष्कार और नवाचार जगत के विश्वसनीय कार्यक्रमों को देखने के लिए अपने मोबाइल पर India Science ऐप जरूर डाउनलोड कर लें। और हाँ, एक बात और, देश का अपना विज्ञान चैनल India Science टीवी अब फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब, लिंक्डइन और इंस्टाग्राम पर भी उपलब्ध है। हमारे कार्यक्रमों के बारे में आप अपने फीडबैक एवं सुझाव हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल पता है feedback at the rate India science dot in. इसी के साथ अपना बहुत ख्याल रखिए और हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।